सब को देखा बार बात हमको देखिए अब की बात चेर्मेन पत्का उमिद्वार आपका स्रयोगी है इस्टरार आप देख रहे हैं न्यूस नाइन भारत रखे आपको सब से आगे नमस्कार आप देख रहे हैं नियूसाइम भारत मैं हूँ आपके साथ अंजली चलिए रुख करते हैं खबरों की और खबर उत्तर प्रदिश की जनपत गाजीपुर से दिखाई दे रहा है आपको बतादे कि गाजीपुर जिरे की कमान समालते ही नवागत एसपी ओमबीड सिंग गाजीपुर सहर के स्टलक पर उतरे एसपी ओमबीर सिंग के निर्खुत में भारी फोर्स के साथ सदर कोतवाली से रूट मार्च निकाला ये रूट मार्च कोतवाली से शुरूओ कर सहर के पुराने जिरा अस्वताल नखास नवाप साहब भाटक होते गये पुरा कोतवाली पर आकर समाप्त हुआ इस दोरान एसपी ओमबीर सिंग ने कहा कि रूट मार्च का उदेश जन्ता में विश्वास पैदा करने के लिए सार के मुक अस्थानों पर रूट मार्च निकाला गया है कि पुलिस जन्ता के लिए ही है इस पी ने कहा कि रूट मार्च से जहां आम जन्त को अपिश्वास होता है कि पुलिस उनके लिए ही है साथी इससे आम लोगों से बाचित करने का भी औसर मिलता है डियूज राइन भारत के लिए संबादाता साउध अंसारी की रिपोर इसके तीन अभियोग मिले हैं इनको गिरिपतार भी किया गया है इन पर अभियोग पंजी कराए गया कुछ इसमें लोग भगे हुए हैं जिसकी बारे में जानकारी ली जा रही है जानकारी होगी उनके गिरफ्तारी होगी साथ ही साथ इसमे आगे गंड़श्टर की भी कारवाई करके इनके संपत जपती करता है कितने लोग गिरफतार होगा है खिक गजञपन में आपका प्रतम अगमन है और पहले दिन आपके दोर रूट मार्श निकाला गया क्या कहना इसके पिछले पास साल से लगभश हर जन्पद में प्रति दिन रूट मार्श हो रहा है और इसका परपज केवल है कि लोगों में विश्वास हो कि पुलिस जन्ता के लिए है और ज कानून के राज के प्रति विश्वास पैदा करना और उनकी परिशानियों की जानकारी करना और इसके लिए भी सचेट किया जाता है जो शिकायत हैं महिला उत्विरण की सामाने रूप से सुलने में आती हैं कारेस थलपे या बाजार वगेरा में उसमें भी लोगों से पू अबी के लिह इतना ही काफी अफी से भड़ी ख़बर जानने के लिए News 9 भारत पर अब चाहूंगे जाज़त नमस्कार